त्रिभुज के कोणों का योग और विशेषताएं। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री है। हमारे पास त्रिभुज है। दिया गया है ए बी सी एक त्रिभुज है। सिद्ध करने के लिए कि कोण ए जमा कोण बी जमा कोण सी बराबर 180 डिग्री। बनाते हैं शीर्ष ए से बी सी के समांतर एक रेखा एक्स वाई खींचते हैं। सिद्ध, हमारे पास है एक्स वाई समानांतर है बी सी। चूंकि कोण एक्स ए बी बराबर कोण ए बी सी बराबर कोण बी, एकांतर कोण 1, जैसा कि ए सी रेखाओं एक्स वाई और बी सी के विपरीत है। चूंकि कोण वाई ए सी बराबर कोण ए सी बी बराबर कोण सी, एकांतर कोण 2। हम ये भी जानते हैं कोण बी ए सी बराबर कोण ए 3। समीकरण 1, 2 और 3 को जोड़ने पर हम पाते हैं कोण एक्स ए बी जमा कोण वाई ए सी जमा कोण बी ए सी बराबर कोण बी जमा कोण सी जमा कोण ए। कोष्ठक कोण एक्स ए बी जमा कोण बी ए सी कोष्ठक जमा कोण सी ए वाई बराबर कोण ए जमा कोण बी जमा कोण सी। कोण एक्स ए सी जमा कोण सी ए वाई बराबर कोण ए जमा कोण बी जमा कोण सी। कोण ए जमा कोण बी जमा कोण सी बराबर 180 डिग्री। अतः यह सिद्ध होता है। बहिष्कोण सिद्धांत। किसी त्रिभुज का बहिष्कोण उसके दोनों विपरीत अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। कोण ए सी डी जमा कोण ए सी बी बराबर 180 अंश। 1 रैखिक युग्म। कोण ए बी सी जमा कोण ए सी बी जमा कोण बी ए सी बराबर 180 अंश। कोणों के योग गुण से कोण ए सी बी बराबर 180 अंश घटा कोष्ठक कोण ए बी सी जमा बी ए सी कोष्ठक 2। कोण ए सी डी जमा 180 अंश घटा कोष्ठक कोण ए बी सी जमा कोण बी ए सी कोष्ठक बराबर 180 अंश। कोण ए सी डी बराबर कोण ए बी सी जमा कोण बी ए सी।